कि विल्कम टू अले इंजिनियर्स कि लास्ट प्रास में हम लोग डिसी मशीन का ये मेंफ इंडियूस का फर्मूला डिराइफ किये थे और एक नुमेरिकल किये थे और दो नुमेरिकल आपको होमवग में दिये थे तो आज का हमारा टॉप्टिक तो यह है सर्किट मॉडल ऑफ डीसी मशीन लेकिन चल्दी से जो आपको वुबग दिया गया था उसको हम यहां पे सॉल्व कर देते हैं कुछ लोग अंसर ऐसे भी है करेक्ट है देखें आपको एक क्वेशन जो दिये थे उसका सॉल्यूशन है यह पक अधोर वीं हम ट्रेफ करने के लिए कि लेकिल गजर वैहां है और मजिए जोड़्र ते प्र श्लुव diplomard पस्वारिख है तो चालीज स्लोट है और 12 पर स्लोट है तो टोटल नंपर ऑफ कंड़ेक्टर कितना हुआ है 14 चालीज स्लोट और 12 कंड़ेक्टर पर स्लोट और उसके पाद आपको कर रहा है कि जन्रेटेड वॉल्टेज दे रहा है इसमें 500 वॉल्ट जन्रेटेड वॉल्टेज 500 वॉल्ट स्पीड निकालना है आपको और एंपर और और फ्लक्स पर पर फिफ्टी मिली वेवर्ट तो इस कुश्चन में कुछ नहीं है बस हम लोग यूज करें अपना फर्मुला इक्वल तो जेड़ पी एंड फाई अपॉन ए वॉल्ट तो इ आपको पता है 500 इक्वल तो जेड जेड कितना है 480 इंटो पी पी कितना है 8 अन निकलना है 5 5 कितना 50 इंटो 10 तो दी पावर माइनस 3 डिवैदे बाई 8 एक कितना है यहां से अन अगर निकाले जो कि आर्पीयस में होगा वो हो जाएगा एन इक्वल तो 500 अपॉन 480 इंटो 50 इंटो 10 तो दी पावर माइनस 3 ठीक है यानिकी 500 इंटो 10 तो दी पावर 3 अपॉन 480 इंटो 50 ठीक है जिसको और हमको सॉल करेंगे तो यह करी 1000 अपॉन 48 आर्पीयस आया रेवलुशन पर सेक्ड एक सेक्ड में इतना रेवलुशन तो देयरफोर आर्पॉलिंग कितना आ जाएगा 1000 अपॉन 48 इंटो 60 तो यह आ जाएगा आपको आई थिंक बारा पंचे सार्ट इंट आसी लग़ा है तो यह एक कुशन था अगला कुशन जैसमें है बहुत असान है आप प्रैक्टिस कीजिए मुक्स हैं आपके पास यह विम्रा स्था कुशन लागत को धारी जिससे भी आपको मानों प्रैक्टिस कीजिए इस टैप यह कुशन को नेक्स्ट कोशन है डीसी मुसीन है सिफ्टी क्वाइल इच और फाइव तंस फिफ्टी क्वाइल वाइल दे रख रहा हैं क्या होगा इफ लैप नेक्टेट लैप कनेक्टेट मतलब ए इकवल टो इकवल टो एट अन रंस एक आर्पियम थाउजन आर्पियम लेकिन फर्मुला में हमको अर्पियस चाही तो थाउजन बाई सिक्स्टी आर्पियस देखें यह में फिंड्यूस निकालना है कुछ भी नहीं है हम लोग को फर्मुला वाई उसकरना है जेड़ती एंफाई अपॉन एका लेकिन इसमें प्रॉब्लिम यह है कि नंबर आप कंड़क्टर्स डिरेक्ली नहीं दिया है नंबर आप पचास कोईल है और प्रते कोईल ने पांच ठाण है तो एक कोईल का हम यहां पर आपको फिए तना रहें एक कोईल कैसा हो एक कोईल ऐसा होगा एक टर्ण वर कि दो टर्ण कि दिनी टर्ण चाटर और टु त्री पूर्ट प्रते कोईल में पांच ठाण अब जो एक कोईल है उसमें कितने कंड़क्टर सोंगें पांच टर्ण मतलब कितने कंड़क्टर तस कंड़क्टर कौन कौन यह एक दो तीन चार पांच छे-चे-चे-चे कंड़क्टर पांच है एक कंड़क्टर में तो पता है आपको 1000 by 60 जेड़ पी एंफाइब फाइब फाइब इसका है जिरो पॉइंट गिटेक्ट कर जाएगा यह वैल्यू आजाएगी आपको 541.66 वोल्ट टेके नेक्स्ट जो अगला कुश्चन है इसमें जो इसका बीपार्ट है टेके बीपार्ट में कहा रहा है बीपार्ट में कर रहा है कि what must be speed at which the same machine is to be driven to provide the same EMF if it is wave bound तो एक गोल्टेज इतना ही जनेरेट करना है यह की वैल्व आपको दे दिया 541.66 गोल्ट गोल्टेज इतना ही आच्छे स्पीड कुशा है कि कितने स्पीड पर गोमा है ताकि इतना ही गोल्टेज मिले जबकि machine wave bound है अथो number of paddle path is equal to 2 अगर machine wave bound है तो किस स्पीड से machine को गोमा है ताकि same voltage EMF खुश को नहीं है तो therefore 541.66 E equal to Z, P, N, 5 Z कितना है Z to same 500? सॉर्ड Z कितना है 500 500 इंटो 8 इंटो N आपसे पुशा है flux पर पर सेमी है 0.065 upon A 2 तो यह 4 होगया यहां से N कितना आजाएगा N की value यहां से निकल सकती है आपको देखे यह होजाएगा 541.66 divided by 500 इंटो 4 इंटो 0.06 तो देखते हैं जड़ा यह कितना आता है divided by 500 इंटो 4 इंटो यह आ रहा है value आपको 4. 4.166 RPS तो देरफोर RPS एक सकेंड में इतना रेवोईशन तो साथ सकेंड में 4.166 इंटो 16 जो कि होजाएगा 249.99 इस तरह टी कोश्चन्स सिंपल सिंपल है और वी कोश्चन्स आप कर सकते हैं अब हमनों स्टार्ट करते हैं अपना आज का टोपिक सर्कित मॉडल ऑफ डी सी मशीन सर्कित मॉडल ऑफ डी सी मशीन क्या है और इसका क्या इंपॉडेंस है क्यों पर रहे हैं जो आपका डी सी मशीन है उसका कंप्लीट कंस्ट्रक्शन आपको पता है कि एक स्टेटर है बाहर से अंदर में एक रोटर है रोटर पे आर्मेचर वाइंडिंग है जो कि या तो लैप वांड होगा या वेवांड होगा फिर कॉमटेटर है फिर ब्रसेस है साफ्ट है कई सारी चीजे तो इतने ब्रॉड फिगर को लेकर के आगी का जो हमारा पुरा को पुरा डी सी मशीन के स्टेडी है इसमें कि निमेरिकल्स करेंगे और टाइपस ओडी सी मशीन पढ़ेंगे सीरी संड कंपाउंड में टैपस करेगरिस्टिक्स तो उनस से हर केस में उतने ब्रॉड Canadian को लेकर के चलना सरी विए उसके लिए psic मशीन का एक छोटा सा स्मॉल फोन इस डोपिट में इस्ट्नित कि एक अ-ट यह पता चलेगा कि चाहे Помन हो दोंों में पावर का अदिया है जैसे कि DC generator में तुम जानते हैं कि mechanical energy देंगे यही जानते हैं कि mechanical energy देंगे electrical energy में लेगा लेकिन mechanical energy मिले से लेकर एक और load को final electrical energy देने तक के बीच में और कहां-कहां power क्यावेस्ट भी होता है या कहां-कहां किस तरह से जाता है इसको समझना है आपको इस ट्रॉपिक में similarly for motors कि motor में electrical input लेते हैं mechanical output देते हैं तो बीच में कैसे-कैसे power का transfer हो रहा है कि सारा कुछ इस ट्रॉपिक में आपको समझें तो separately इसमें दो पार्ट हैं DC जन्रेटर डीसी मोटर तो डीसी जन्रेटर आज देखेंगे पर डीसी मोटर नेक्स विडूट बताएंगा लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले एक तोड़ा सा चोड़ा सा discussion है उसको देखें क कि सपोज एक DC जन्रेटर है कोई भी DC मशिना मोटर यार्ट जन्रेटर माँ सकते जन्रलाइज यह बात लेकिन सपोज एक DC जन्रेटर है जो की एलेक्रिकल आउट्पूट किसी लोड को देगा तो लोड इन दोनों ट्रेमिनल्स के बीच में लगे राज लाएगा तो इन दो अगले किसी लोड को इसमें आप कोई DC लगा सकते हैं, DC से चलने वाला कोई भी लोड लगा सकते हैं, तो यह जो आउट्पूट में जो वोल्टेज मिलेगा, that is called as terminal voltage उसके बाद हम यह एक ऐस्यूम कर रहे हैं कि एक DC मशीन है, लैपांड है, 4 पूल्स और सपोज 16 कनेक्ट अगर मतलब 4 पूल मतलब 4 पैलल पात और 16 कनेक्टर प्रोटल मतलब परतेएक पैलल पात में 4 चार कनेक्टर कुछ इस तरह से, यह ब्रस, एक इस तरह से, यह कनेक्टर 2, 3, 4, सिमिलरी, आए, यह यह चार पैलल पात में चारक चार का के ऐए के लिए कैठ इस तो हैंल पूल ुस रिस스ंस को हम लोग हैं Dam पुस्त्रेस्टेंस को हम लोग करने कुछ अजूंकर रहे हैं सब्सक्राइब करने कि अगर जिनेरीटर है तो एक इमें भी इंडियू स्वाँ होगा जब जैनेरेटर के आप देखे जी यह इस टेटर प्रियर बीच में कोई रोगटर इस दयुऔर में द्याद सबुव पुरस इस थी में तो सीमत मुनित कॉन्ड़क्टर से यहां से करें क्य Ohhh अब देखे हैं अब जैसे में इस पोजीशन की बात करें तो इस पोजीशन में यह कंडक्टर और यह दोनुग इंटर्पोलर जोन पर है इन दोनों में मैक्सिम्म इस इसमें कम हो तो किसी पार्टिक्ललर इंस्टैंट पर किसी पार्टिकुलर पोजिशन पे ऐसा हो सकता है कि किसी कंडुक्टर में ज्यादा मेर्ट इहने कम हो। लेकिन UAV तो सबकर सेभी Tibet र भी यहां है लेकिन गुमने के कोर्स में यहां भी है यहां भी आए हरी हरेगा रहा है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हरेक पने इसका अपना रेजिस्टेंस है ही हरेक में जो वॉल्टेज इंड्यूस होगा हो भी क्या होगा हरेक का सेम होगा उसको हम कुछ मांग ले रहा है कि suppose voltage induced जो पर्देक में होड़ा उसको मांग ले सब्सक्राइब होगा तो पर्देक में होगा यह कुछ इस तरह से इस पूरे फिगर को हम लोग ऐसा भी मना सकते हैं कैसे इन चारो डेजिस्टेंस को जो की सीरीज में है इनको हमने सीरीज में करेंट कर लिए 8V और चारे जो सब में जो voltage induced होड़ा है उसको भी सीरीज में आट कर लिए 4V ऐसा कर सकते हैं अब देखें इस कंडिशन में अगर हम देखें तो टोटल यहां से करेंट कितना जा रहा हूँ टोटल करेंट यहां से कितना पास हो रहा हूँ सुपर पोजिशन थोड़ा मगड़ा यह तो अगर सिर्फ इसके कारण देखें तो बाकी तीनों अगर open है सुपर पोजिशन थेरम यूज करें तो I equal to V by R V by R 4 by 8 0.5 A 0.5 A पर यहां से जा रहा हूँ सिर्फ इसके कारण सिमिलरली सबके कारण टोटल देखें तो 0.5, 0.5, 0.2 A अब यह calculation मैंने क्यों किया मैं बताऊंगा भी आपको अब इस circuit को हम एक और तरीके से रिपर्जेक्ट कर सकते हैं तेखें यह चारों आपस में बिलकुल पैडल मे VT अब ब्रस 8, 8, 8, 8 और इन चारों का इक्वेल्ट सर्केट आशावी बन सकते हैं अब इसको एक बर और हम लोग सिंप्लिफाए करके आशार बना सकते हैं अच्छा नीचे में हैं सब्सक्राइब की इस तरह से ब्रस है ठीक है जस्ट लिए आगे आप देखेंगे ठीक है इन इन चारों जो पैडल में एक टॉम रजिस्टेंस हैं इनका पैडल कॉंबिनेशन की नहींगा है टॉम तो क्योंकि वन बाई एट प्रस न बाई आट फोड बाई एट पर टॉम तो इन चाड़ों कॉमगाइन करके कमबाई रिजिस्टेंस टू Гो ido के और यहाँ पर यह जो फोड़ है इसको एससलो स्कूआक कि कितना फोड़ वाइट तो देखिए अभी इस केस में भी इस केस में अगर यहां से जो लोड को जो करेंट मिल रहा है वो निकाल रहा है तो यहां कि जो यह सर्किट है किसी मशिन का उसी का एक्वेलेंट यह है उसी का एक्वेलेंट यह है और उसी का एक्वेलेंट यह है तो यह जो सर्किट है यह काफी सिम्पीफाइड है in comparison to this, इसमें यह जो 2 ohm है यह प्रते कनेटर का resistance है और यहां पर जो 2 ohm है, वो total पूरे का पूरे armature winding का total resistance है, इसको कहते है armature resistance, total armature resistance, कोशन में आपको generally यह देगा, total armature resistance, और यह जो 1 volt है, यह MF inducing per conductor, परते ही conductor में जो MF inducing आपको है, और यह 4 volt के है, यह total generated MF है, जिसको कि हमनों भी इस formula से निकालते है, E equal to ZP and phi upon A, तो this circuit, this circuit, this and this, all are equivalent, सब equivalent है, circuit model of DC machine, कौन सा है, यह वाल है, last one, this, तो DC machine को sort में represent करने का जो तरीका है, यह कुछ इस तरख है, देखें, DC machine को sort में कैसे project करते हैं, ऐसे करते हैं, एक terminal voltage, एक armature resistance, जो की total complete, पुरे की पुरे rotor का armature resistance है, ब्रस, rotor, जिसमें की एक voltage induced है, EA average, और, चुकि आपके machine में एक field winding भी है, उसको भी यहाँ पर इस तरह से बज़न करते हैं, प्लस माइनस VF, मतलब फिल्ड वोल्टेज अपलाई, RF, फिल्ड वैंडिंग का resistance, और IF, फिल्ड वैंडिंग से करें, यह है DC machine का circuit model, अब हम लोग अलग अलग देखेंगे, जेनेरेटर का और motor का, अब DC जेनेरेटर का circuit model कैसा हो, DC जेनेरेटर हम जानते हैं, कि जेनेरेटर मतलब जो की mechanical energy को electrical energy में convert करें, और DC जेनेरेटर में क्या होता है, mechanical energy, electrical में convert होती है, AC में induce होती है, फिल्ड वैंडिंग कोड़ेटर उसको DC में convert कर देता है, तो circuit model of DC जेनेरेटर में देखेंगे, हमने एक terminal voltage लिया, VT, armature resistance लिया, RR, उसके बाद एक brass, यह represent करें आपके rotor को, और rotor के अंदर यह एक shaft, अब चुकि यह generator है, इसलिए है, इसको एक input shaft power मिलेगा, इसके shaft को किसी source से move करना, होगा, और move करने के कारण, suppose इसमें, एक, इस direction में, any speed से NRPSS को move किया, कुछ इस तरह का scene है, यह स्टेटर, इसमें आपका rotor, ठीक है, यहाँ पे brass, commutator स्वने दिखा रहें, ठीक है, यहाँ सबोज नॉर्थ पूर, यहाँ साउथ पूर, और इसमें हम माने एक conductor यहाँ से लिए, और इसको 180 लिए, यहाँ से निकाले, तीन, हम माल रहें कि, नॉर्थ पूर में, कॉईल साइड, और तीन आपको इधर, साफ्थ पूर में, ठीक है, अब इस rotor को, साफ्ट है, इसको हम, इस direction में, गुमाने, तो जिए नॉर्थ पूर में, जो चो कंडुक्टर से हैं, इसमें जो इमें इंद्यूस होगा उसका डिरेक्शन राइट रूद से निकल सकता है मैंनेटिक फिल्ड इधर जो नॉर्थ कोल के अंदर कंड़क्टर से यह उपर की द्रग मुव करें मैंनेटिक फिल्ड इधर मुवमेंट नूपर इमेफ इंद्यूस अंदर की द्रग क्रॉस सिमिलरली जो साउथ पोल में है इसमें यह नीचे की द्रग मुवकर मैंनेटिक फिल्ड इधर मुवमेंट नीचे इमेफ इंद्यूस बहार की द्रग ठीक तो यह इमेफ इंद्यूस होगा और यहां पर कोई लोड कनेक्टेड होगा तो लोड से करेंट भी जाएगा जैसे ही करेंट जाएगा यानि इन कंडक्टर से जैसे ही करेंट जाने लगा इधर से करेंट कर रहा है इधर से निकल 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 रहा है इधर यह चर्णक्टर से करेंट पास करेगा तो फराडे का सेंड लोग लगेडा कि करेंट करेंग कंडक्टर प्लेस्ट इन अ मैंने टेक्ट फिल्ड एक्सपेडियनसे से फोर्स यानि इन कंडक्टर पे एक फोर्स तो साफ्ट कर लगी रहा है जो कि इसको एनी स्पीड से यह मैग्नेटिक फिल्ड यह करेंट अरहें तो मैग्नेटिक फिल्क कि इहार joint का direction अंदर, इस पर किysis चरिक्शन लग रहे है नीची की तरफ साफ्ट से हम इसको नगेर है उबर की तपर और तॉर्क इस По कि जनरेटर में जो एलेक्ट्रो मेंनेटिक टॉर्क लगता है वह साफ पे जो हम फ्रोर्स लगाते हैं प्राइं मुआ टॉर्क के अपोजी डियरेक्शन होता है इनक नेक्ट्रो पर नीचे है और इस पे आप देखेंगे की पूपर है नायों कि इस तरह ऑफ यानि की इसाह पे पर कर रहे हैं लेकिन इस पर प्रयुनक्टर यह है आपका जनेटर ही केस का यह और इसमें एक आश्यवी बनाना जरूरी है इसका हम लोग अगर इस सर्कीट का हम लोग यहां पर करेंट का डिरेक्शन तो आप देखी चुके हैं कुछ इस तरह से करेंट इधर सीन करेंगे इधर से जाएगा यह अगर इस सर्कीट में हम लोग के दियर लगाएं और के लिए लगाने से पहले एक और एक पॉर्टेंट बात यह समझ लेते हैं यह जो ब्रस हैं इन ब्रस का भी अपना एक रेजिस्टेंस होता है जैसा हम लोग कारवन और ग्रिफाइट का यूज कर रहे हैं तो जेनरली जो स्टैंडर एक लिया गया है कि चाहें इतना भी कर क्लामेंट इस सर्क्ट में फ्लो करें हम लोग ब्रस का जो वोल्टेज-ड्रॉप है उसको पर देख डाइए तो टू से और सिर्व की पॉलेरीट इस तरह से ऊगी जासे मुझे को बता है। जिस तरफ से करेंट करता है वह हम पर दर से करेंट हिंद इसमें नीचे से इन कर तो तो प्लस मािनम से इसमें के लाखिए तो क्यों में लेक्वेशन क्या लिखेंगें? यहां से चलते हैं सबसे पहले माइनस है तो माइनस IARA माइनस 1 इसका वल्टेज ड्रॉप प्लस E A माइनस 1 माइनस VT इक्वल तो 0 तो therefore VT इक्वल तो E A माइनस IARA माइनस 2 यह एक्वेशन से आपको क्या पुता चल रहा है कि वल्टेज जिनरेट हुआ E A में मतला रोटर में कितना E A और आउटपुट को कितना मिला है राइटी क्या से मिला है? नहीं जो वल्टेज जिनरेट हुआ रोटर में उसमें से कुछ हुआ voltage drop किसके cross armature resistance के cross और कुछ हुआ voltage drop brass के cross two volt उसके बाद मिला है किसको वीटी को मतलब इस case में इस case में ea is greater than vity और एक और बाद कि current का जो direction है और जो voltage induced का direction है दोनों का direction same generator में ऐसा होना भी है क्योंकि generator में rotor में में फिर्टियूस होगा और डोटर ही current supply करेगा लोड को जेनेरेटर में यहां पर में फिर्टियूस होगा और लोड को supply अब इसको देखें इसमें दोनों तरफ अगर आई से multiply करें दोनों तरफ आई से multiply करें तो क्या हो जाएगा multiply both side by i a multiply अब इन चारों चीजों को समझें बीटी इन्टु आईए इक्वल टु ए इन्टु आईए तो power factor का कोई बात ही नहीं इसमें power simply equal to voltage into current तो बीटी इन्टु आईए मतलब power output to load या power given to load या सिले power output ea into i ea into i ea क्या है rotor में जो electromagnetic power develop हुआ rotor में जो electromagnetic power generate होड़ा है जो develop होड़ा है वही क्या है ea into i ea ea i e क्या है electromagnetic power या power generated minus i e squared i e square r e क्या है armature resistance का ohmic loss ohmic loss in armature resistance ohmic loss in r e that is i e squared r e minus 2 into i e 2 है voltage drop in brush और i e है current through brush यह क्या है brush contact loss यह भी heat के ही form में होगा ohmic loss resistance है तो brush contact loss minus brush contact loss 2 into i e तो जारा इसको समझें यह क्या होड़ा है actually मैं क्या है कि जो power यहां generate water में उस power में से कुछ पार्ट armature में copper loss में निकल गया कुछ पार्ट ब्रस में copper loss में निकल गया और उसके बाद जो बचा वो कहा है आपको out to power में गया then electromagnetic power generated उसमें से कुछ पार्ट homic loss में चला गया armature resistance chromic loss में और कुछ पार्ट brush contact loss में चला गया उसके बाद जो power मिला है वो power लेकिन यहीं पर बात ख़तम नहीं हुए यह जो power generate हो रहा है E A into I A P E M generated E A into I A यह किसके कारण होड़ा है mechanical energy दिया उसी कारण हमने mechanical power दिया है PSH उसके कारण ही यह electrical power generate होगा E A into I A लेकिन क्या total जो mechanical power दिया क्या वोड़ो कपना generate होगा नहीं there will be some loss in this soft friction loss, bearing loss, कुछ नहीं कुछ loss होगा तो जो E A I A है यह जो हमने total जो power जो input दिया PSH that will be equal to E A I A जो electrical power generate होगा plus rotational loss rotational loss rotational loss मतलब पुड़ा पिक्चा संजी soft power input आया उसमें से कुछ loss हो गया traditional loss तब जो power बच्चा वो है E A I A फिक E A I A में से armature का copper loss निकल गया और brush का contact loss निकल गया उसके बाद जो power बचता है वह किसको मिलता है लोग को तो complete अगर हम इसका power flow डाग्राम बनाएं यह कुछ इसतर रखा नहीं यह साथी टमाडर हो है और इसका जो पावर फ्लो डाग्राम है जने टरका वह कुछ आसा है कम्प्लीट पावर फ्लो डाग्राम बनाएं यहां से साफ्ट पावर इंपॉट और उसमें से कुछ पावर कुछ पावर रोटेशनल लॉस के रूप में चला गया है और रोटेशनल लॉस के बाद जो पावर बचा वो क्या है टी-एम electromagnetic power यह आई अब इसमें से भी कुछ लॉस होगा सबसे पहले IA2R ohmic loss in our nature resistance उसके बार एक और लॉस होगा brush contact loss two into a और उसके बाद चो पावर बज़ेगा that will be power output यह है power flow diagram for a DC generator और यह आपने समझा किस तरह से क्या है तो यह DC generator का होगे DC motor का हम लोग नेक्स प्लास में पढ़ेगे प्राइपर आपको ध्यान देंगे और जो ही भी के में ता आरके प्राइपर आस पूट से आप कोषिण में बनार तो तेरी देरे आप PC machine बनेगे कोषिणस बनेगे तेके अगली क्रास मिदोग्टी से मोटर का सेंट प्राइपर पडेंट तेक तेक जो